आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर हमारा मोबाइल फ़ोन फॉर्मेट हो जाता है या फिर हमारे मोबाइल फ़ोन को कोई और फॉर्मेट कर देता है या फिर हमारा मोबाइल फ़ोन हमसे हार्ड रीसेट हो जाता है और ऐसे में हमारे मोबाइल फ़ोन में जो इम्पोर्टेंट फ़ोटो थे हमारे और जो इम्पोर्टेंट वीडियो थी, ऐसे में वो यहाँ पर डिलीट हो गई है और अब हम चाहते हैं इन फ़ोटो और वीडियोस को वापस लाना। तो इस वीडियो में मैं आपको सबसे आसान तरीका बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप फ़ोटो और वीडियोस को वापस ला सकते हैं। तो अगर आप भी अपने फ़ोटो और वीडियोस को वापस लाना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसे दो तरीके बताने वाला हूं जिनकी मदद से आपके फ़ोटो और वीडियोस आपके मोबाइल फ़ोन में रिकवर हो जाएंगे। अगर आप भी अपने फ़ोटो और वीडियो को रिकवर करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखें, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो अब चलिए चलते हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर। अब मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से जानकारी देने वाला हूं कैसे आप फ़ोटो वीडियोस को वापस ला सकते हैं।
तो दोस्तों अगर आपका मोबाइल फ़ोन फॉर्मेट हुआ है तो अब मैं आपको इस वीडियो में दो ऐसे तरीके बताने वाला हूं जिनकी मदद से आपके फ़ोटो और वीडियोस आपके मोबाइल फ़ोन में वापस आ जाएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं नंबर वन की। नंबर वन पे आपको आना है प्ले स्टोर पे। यहाँ पर आने के बाद आपको सर्च करना है डिस्क डिजायर। आप ये सर्च कर लेंगे। ये सर्च करने के बाद आपके सामने ये ऐप आता है। बात करें इस ऐप के डाउनलोड की तो 100 मिलियन प्लस इस ऐप के डाउनलोड हैं। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में ये ऐप यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। ऐप इंस्टॉल होने के बाद आपको ये ऐप यहाँ से ओपन करना है। ऐप ओपन करने के बाद ऊपर लिखा हुआ है स्टार्ट बेसिक फ़ोटो सर्च, यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद परमिशन को आपको अलाउ करना है। उसके बाद यहाँ पर स्कैनिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी और जो भी आपके मोबाइल फ़ोन में फ़ोटो थे वो सब यहाँ पर आकर रिकवर हो जाएंगे। अगर दोस्तों आपका मोबाइल फ़ोन फॉर्मेट हुआ टाइम ज़्यादा हो गया है तो फिर आपके फ़ोटो यहाँ पर वापस नहीं आते हैं। तो मैंने अपने मोबाइल फ़ोन को फॉर्मेट करा था, उसके बाद मैंने ये कुछ फ़ोटो आपके सामने रिकवर कर कर दिखाए हैं। जब मैंने अपने मोबाइल फ़ोन को फॉर्मेट करा था उस टाइम में मैंने यही फ़ोटो अपने मोबाइल फ़ोन में सेव कर कर रखे थे और वहाँ से मैंने डिलीट नहीं करे थे, क्योंकि मैंने खुद पर्सनली इस ऐप को ट्राई करा है। इस ऐप से आपके फ़ोटो वापस आ जाते हैं। एट्टी परसेंट, एट्टी परसेंट चांस होते हैं फ़ोटो वापस आने के। अगर आपके इस तरह से भी फ़ोटो वापस नहीं आते हैं तो अब आपको यहाँ से बैक आना है। यहाँ से बैक आने के बाद आप प्ले स्टोर पे आएंगे, यहाँ पर आप सर्च करेंगे फ़ोटो। ये सर्च करने के बाद आपके सामने गूगल फ़ोटो वाला ऐप आएगा। आपको ये ऐप अपने मोबाइल फ़ोन में यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आप इस ऐप को ओपन कर लेंगे। गूगल फ़ोटो ओपन करने के बाद आपको क्लिक करना है प्रोफाइल वाले आइकन पे। यहाँ पर लिखा हुआ है साइन अप, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गूगल पे क्लिक करेंगे। गूगल पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर एक नेक्स्ट पेज आएगा और अब आपको दोस्तों ध्यान से देखना है। जब दोस्तों आपने अपने मोबाइल फ़ोन को फॉर्मेट करा था उस टाइम जो आपके मोबाइल फ़ोन में जीमेल आईडी थी, यानी आप उसे प्ले स्टोर आईडी भी बोल सकते हैं। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में वो थी और वो जीमेल आईडी आपको याद है और उसका पासवर्ड भी याद है, तो वो जीमेल आईडी आपको यहाँ पर एंटर कर देनी है। जैसे ये फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पर अपनी जीमेल आईडी एंटर कर कर रखी थी और वो हमने यहाँ पर एंटर कर दी है। अब हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अब हमें इस जीमेल का पासवर्ड एंटर करना है। अगर हमें इसका पासवर्ड भी याद नहीं है तो मैंने एक कंप्लीट वीडियो बना कर रखी है, जिस वीडियो में मैंने आपको बताया कैसे आप जीमेल आईडी के पासवर्ड को रीसेट करके एक नया पासवर्ड बना सकते हैं। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। उस वीडियो को देखने के बाद आपको अपना पासवर्ड को रीसेट कर लेना है और पासवर्ड रीसेट करने के बाद जब आप एक नया पासवर्ड वहां पर बना लेंगे तो वही पासवर्ड आपको यहां पर एंटर कर देना है। उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ सेकंड का वेट करना है और आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा I agree का, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आता है गूगल सर्विस का, तो आपको नीचे आना है और इसे एक्सेप्ट कर लेना है। एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पर आपके सामने आपकी जीमेल आईडी आ जाएगी, तो आपको टर्न ऑन बैकअप पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जो भी आपके वीडियो थी और जो भी आपके फ़ोटो थे तो वो यहाँ पर आकर सेव हो जाते हैं। अगर आप स्क्रीन पर देखेंगे ये हमारे सामने यहाँ पर पांच फ़ोटो है जो कि काफ़ी पुराने हैं, अप्रैल 2021 के फ़ोटो हैं। तो ये फ़ोटो भी हमारे यहाँ पर वापस आ गए हैं और ये फ़ोटो वापस आने के चांसेस आपके यहाँ पर जब रहते हैं जब आप अपने मोबाइल फ़ोन में इसे ऑन करते हैं, यानी बैकअप को ऑन करते हैं। इस तरह से जब भी आपके फ़ोटो ये वापस आते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर ये कुछ स्क्रीनशॉट है, अगर इसे हम यहाँ से ऑन कर देते हैं ये सारे स्क्रीनशॉट ऑटोमेटिक ही हमारे जीमेल में आकर सेव हो जाएंगे, यानी हमारी गूगल ड्राइव में आकर सेव हो जाएंगे। तो इस तरह से भी आप अपने फ़ोटो को और वीडियो को वापस ला सकते हैं। अगर आपके फ़ोटो और वीडियो ऐसे भी वापस नहीं आते हैं तो आपको प्ले स्टोर पर आने के बाद सर्च करना है ड्राइव। ये सर्च करने के बाद आपके सामने गूगल ड्राइव आ जाएगी, आपको इसे यहाँ से अपडेट कर लेना है और इसमें आपको लॉगिन कर लेना है। तो फिर आप यहाँ पर भी चेक कर सकते हैं, आपका बैकअप डाटा यहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाएगा अगर आपने बैकअप अपने इस ऐप में ओपन कर कर रखा है। वैसे तो ज़्यादातर ऐप में आपको बैकअप वाला ऑप्शन ऑन मिलता है। तो दोस्तों ये थे कुछ तरीके फ़ोटो और वीडियो वापस लाने के जो मैंने आपको बता दिए हैं। इस तरह से तो आप अपने फ़ोटो और वीडियो को वापस ला सकते हैं। फ़ोटो वीडियो वापस आने के चांसेस आपके यहाँ पर 80 से 90% होते हैं। अगर ऐसे भी आपके फ़ोटो और वीडियो वापस नहीं आए हैं तो फिर आपके पास कोई और अदर ऑप्शन देखने को नहीं रहता है, फिर आपके फ़ोटो और वीडियो वे वापस नहीं आएंगे। तो दोस्तों अगर आपके फ़ोटो और वीडियो वापस आ गए हैं तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर अगर फॉलो नहीं करा तो आप फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पर क्लिक करके भी इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, या फिर आप इंस्टाग्राम पर जाकर टाइप करेंगे at the rate technical Arif तो आपके सामने पेज आ जाएगा, तो आप वहाँ से भी फॉलो कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी।
अगर आपके मोबाइल फ़ोन में फ़ोटो और वीडियोस वापस आ गए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ ही इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो आप चलिए मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।